W I D O W widow, इसको पढ़ेंगे दोस्तों विडो, विडो, विडो मीन्स होगा विधवा। विडो मीन्स क्या होगा? विधवा, ठीक है, विधवा यानी जिसका पति मर गया हो उसे विडो बोला जाता है, ठीक है। N A U G S T Y naughty, इसको हम लोग पढ़ेंगे नट्टी। नट्टी मीन्स होता है, नट्टी मीन्स होगा नटखट। क्या होगा? नटखट, यानी जो बच्चा बहुत बदमाश हो, नटखट हो, किसी का बात नहीं मानता हो, उसको नट्टी बोलेंगे, ठीक है। इसको क्या पढ़ेंगे देखिए, Widow's Naughty Son यानी विधवा। देखिए विडो में स्टॉपी एस लगा है ना, तो विधवा का, विधवा का नटखट बेटा। इसका हिंदी क्या होगा? विधवा का, इसका हिंदी होगा विधवा, विधवा का नटखट, देखिए नटखट बेटा, ठीक है, बेटा। नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस class में इसी प्रकार से एक एक वर्ड का प्रोनाउंस करके और एक एक वर्ड का हिंदी में मतलब बता बताकर पूरे सेंटेंस को ट्रांसलेट करके मैं पढ़ाऊंगा। हाँ दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि अच्छे से आपको english पढ़ना आ जाए, बोलना आ जाए, लिखना आ जाए, तो आप इस प्रकार के story को ज़रूर देखिए और इस story को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए यहाँ से हम लोग एक एक वर्ड को खूब आराम से पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है दोस्तों, देखिए V I J A Y, इसको पढ़ेंगे विजय। क्या पढ़ेंगे? विजय। दोस्तों मैं एक सीरीज, अ, बनाया हूँ जिसमें आपको एक एक करके मैं नाम लिखना सिखाया हूँ, किस तरीके से आप कोई भी english नेम को आसानी से पढ़ पाएंगे या उसको मतलब हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ पाएंगे या लिख पाएंगे। फिर Hindi to English, English to Hindi, इस टाइप से मैं बहुत सारा वीडियो बनाया हूँ जिसमें आपको हर चीज़ वो बताया गया है जो आपके लिए ज़रूरी है, उसको ज़रूर देखिएगा दोस्तों। अभी उसका, अ, दूसरे तरीके से भी फिर से मैं बनाकर डाल भी रहा हूँ। तो इसको पढ़ेंगे हम लोग विजय। क्या पढ़ेंगे? Vijay. W A S was, इसको क्या पढ़ेंगे? डब्ल्यू ए एस को पढ़ेंगे वाज, ठीक है ना। Use of a, pronounce of, pronunciation of a भी मैं, अ, बनाया हूँ जिसमें ए का प्रोनाउंसिएशन मैं बताया हूँ। तो मेरा एक एक वीडियो खूब ध्यान से देखिए, एक दिन ऐसा आएगा कि आप बहुत अच्छे से english पढ़ने लगेंगे, ठीक ना। तो इसको पढ़ेंगे विजय वाज अ वेरी, क्या पढ़ेंगे इसको? Very, V E R Y, very naughty, N A U G H T Y, इसको पढ़ेंगे नट्टी बॉय हु यूज्ड, देखिए यूज से यूज्ड बना है, used to fight a lot with the other boys around him. अब एक एक वर्ड का हम लोग पहले हिंदी जान जाते हैं, मतलब उसका समझ लेते हैं। नट्टी मीन्स आपको पता है नटखट, वेरी मीन्स बहुत होगा। यूज टू एक साथ लगा है यानी किया करता था, ठीक है ना, इस टाइप से ये सेंटेंस का मतलब निकलेगा। फाइट मीन्स होगा लड़ना, ठीक है ना, लड़ाई करना। अ लॉट मतलब कि बहुत ज़्यादा, ठीक है ना, मतलब कि हमेशा लड़ाई करते रहता था। विद मतलब के साथ, द अदर बॉयज दूसरे लड़कों के साथ, कौन से दूसरे लड़कों, अराउंड हिम यानी उसके पड़ोस के जो थे, उसके पास के जो आसपास के लड़के थे। तो आप लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट इसका ट्रांसलेशन समझ ही गए होंगे। तो यहाँ से आप पूरे सेंटेंस को हम ट्रांसलेट करते हैं। कह रहे कि Vijay was a very naughty boy, Vijay बहुत ही नटखट लड़का था। कैसा था? विजय बहुत ही नटखट लड़का था। बहुत कैसा लड़का था? नटखट लड़का था, ठीक है। विजय बहुत नटखट लड़का था। हु यूज टू फाइट, कह रहे कि हु यूज्ड टू फाइट, जो लड़ा करता था, जो हमेशा लड़ाई करता था, लड़ा करता था। अ लॉट बहुत ज़्यादा, with the other boy around him, उसके आसपास के जो भी लड़के थे उससे बहुत ज़्यादा लड़ाई करते रहता था, हमेशा लड़ते रहता था, ठीक है। तो विजय नट्टी लड़का था, वो हमेशा लड़ाई करते रहता था। आप भी देखे होंगे आपके आसपास में कुछ लड़के ऐसे होते हैं जिसको हम लोग देहाती भाषा में टेटिया बोलते हैं, ठीक ना। वो हमेशा किसी बच्चा को टोन देगा, बात बात पर किसी से लड़ जाएगा, झगड़ जाएगा और घर पे आएगा गधा जैसे पिटा जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे लड़के होते हैं, बदमाश होते हैं। तो लोग इंतज़ार में रहते हैं कि ऐसे लड़के कहीं ना कहीं सजा जाएंगे, कहीं ना कहीं किसी के हत्थे चढ़ जाएंगे और वो अच्छे से सुधर जाएंगे। यहाँ से पढ़ते हैं दोस्तों, कह रहा है due to which his widow mother got very upset and always encouraged him to do good deeds, but he never heeded her words. अब जो हम लोग अभी पढ़े हैं इसमें कुछ कुछ बड़े बड़े वर्ड हैं, इन सबको पहले समझ लेते हैं। यहाँ पे अपसेट मीन्स होगा नर्वस, ठीक ना, अपसेट नर्वस। ऑलवेज मीन्स होता है हमेशा, ऑलवेज मीन्स क्या होगा, हमेशा। इनकरेज्ड, इनकरेज्ड मीन्स होता है कि, अ, मतलब कि उसको साहस बढ़ाना।
इनकरेज मीन्स होता है प्रोत्साहित करना, यानी किसी काम के लिए मतलब उसको बार बार समझाना, प्रोत्साहित करना कि ये मत करो, ऐसे करो, ठीक ना, इस टाइप से। इनकरेज मीन्स होगा प्रोत्साहित करना, प्रोत्साहित किया पास्ट फॉर्म में है। गुड मीन्स होता है अच्छा, गुड डीड मतलब कि कुछ अच्छा करने के लिए प्रोत्साहित करना। तो अब इसको ट्रांसलेट कर लेते हैं। कह रहा है कि ड्यू टू विच मतलब कि जिसके कारण, किसके कारण, विजय जो था अपने आसपास के पड़ोस के लड़कों से हमेशा लड़ाई करते रहता था, जिसके कारण, उसी सेंटेंस का है, देखिए कॉमा तक रुक गए थे हम लोग, उतना ट्रांसलेट किए थे, फिर उसके बाद है। तो कह रहा है कि जिसके कारण हिज, उसका, किसका, विजय का, हिज विडो मदर, उसके जो विधवा माँ थी, यानी उसके पिता नहीं थे, उसके जो विधवा माँ थी, गॉट वेरी अपसेट, हमेशा कैसा रहती थी, नर्वस रहती थी, इसके चलते हमेशा परेशान रहती थी। And always encouraged him to do good deeds, और हमेशा इसे प्रोत्साहित करते थे, करती थी कि कुछ अच्छा करो, अच्छा बनो, ठीक ना, कुछ भी करो अच्छा करो। देखिए डू से डीड्स बना है, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं, अ, नेक्स्ट सेंटेंस को फुल स्टॉप के बाद। कह रहा है कि बट, बट मीन्स क्या होगा, लेकिन, ही नेवर हीडेड हर वर्ड्स, लेकिन वो कभी भी बात नहीं मानता था। हीडेड मीन्स होता है नहीं मानना, ठीक है ना, मानना नहीं या नहीं मानना, तो वो कभी भी बात नहीं मानता था अपनी माँ के, ठीक है। कौन, विजय। विजय कभी भी अपने माँ के बातों को नहीं मानता था। यहाँ से देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि वन डे, एक दिन, वन डे का मतलब क्या हो जाएगा, एक दिन, when she asked his second son to, अब यहाँ से देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि वन डे, एक दिन, when she asked his second son to take Vijay to Mumbai for the purpose of earning, he agreed. देखिए अब ये जो हम लोग अभी रीड किए हैं, इसमें कुछ सेंटेंस जो है, अ, कुछ वर्ड जो है जिसका हम लोग पहले मतलब समझ लेते हैं। सेकेंड में हो जाएगा दूसरा, पर्पस मीन्स होता है उद्देश्य, क्या होगा उद्देश्य। अर्निंग मीन्स होता है कमाना। एग्रीड मीन्स होता है सहमत। देखिए यहाँ पे आस्क मीन्स होता है कहना, पूछना, बोलना, ठीक ना। अब इसको हम लोग ट्रांसलेट करते हैं। कह रहे कि वन डे, एक दिन, वेन जब, she asked his second son, एक दिन जब वह, कौन, विजय की माँ, कह रहे कि वह आस्क्ड मतलब कि वह बोली, बोलती है, his second son अपने दूसरे बेटे को, यानी दो उसके बेटे थे, अपने दूसरे बेटों को, बेटे को एक दिन वह बोलती है, to take Vijay to Mumbai, Vijay को मुंबई ले जाने के लिए, for the purpose of earning, कमाने के उद्देश्य से अपने बेटे को, दूसरे बेटे को बोलती है कि विजय को भी अपने साथ मुंबई लेके चले जाओ, वहाँ पे ये कमाएगा तुम्हारे साथ ही रहकर। कमाने के उद्देश्य से, अ, क्या करती है कि विजय को मुंबई जाने के लिए अपने बेटों के साथ बोलती है। ही एग्रीड, वह सहमत हो जाता है, विजय सहमत हो जाता है, अ, उसके बेटे भी मान जाते हैं उसको ले जाने के लिए, ठीक है। She was very happy to hear that, she was very happy, वह बहुत खुश थी, टू हियर दैट, इसको सुनकर कि उसका दूसरा बेटा विजय को लेकर बाहर चला जाएगा, क्योंकि बहुत बदमाशी करता था घर पे। उसके बाद देखिए दोस्तों, कह रहा कि after some days both reached Mumbai. After means होगा के बाद, सम डेज कुछ दिन, बोथ मीन्स होगा दोनों, रीच्ड मीन्स पहुँच गए, ठीक ना। तो आप लगभग समझ ही गए होंगे। देखिए जब तक आपको सेंटेंस में वर्ड का मतलब नहीं पता लगेगा ना कि इसका अर्थ क्या होगा, हिंदी में क्या मतलब होगा, तब तक आप उसको अच्छे से ट्रांसलेट नहीं कर पाएँगे, ठीक ना। तो कह रहा है कि आफ्टर सम डेज, कुछ दिनों के बाद, बोथ रीच्ड मुंबई, दोनों कहाँ पहुँच गए, मुंबई पहुँच गए, दोनों पहुँच गए मुंबई। कौन, दोनों भाई। इसके बाद देखिए दोस्तों, कह रहा कि since Vijay was very naughty, कह रहा कि सिंस मतलब कि चुकी, सिंस का मतलब क्या होगा, चुकी। विजय वाज वेरी नटी, चूंकि विजय बहुत नटखट था दोस्तों, इसमें हम लोग पढ़े भी हैं, विजय कैसा था, बहुत नटखट था, बदमाश था, ठीक ना। सो इसलिए he started doing illegal work there. Illegal means होता है गलत काम, ठीक ना, कोई भी, अ, अनैतिक काम, गलत काम। तो यहाँ पे कह रहा है कि सो ही स्टार्टेड, इसलिए वो शुरू कर दिया। क्या शुरू कर दिया? डूइंग इलीगल वर्क देयर, वहाँ पे वो कुछ इलीगल काम करना शुरू कर दिया, गलत काम करना शुरू कर दिया। कहाँ पे? मुंबई में भी, क्योंकि उसका चाल ही खराब था, वो बचपन से ही बेहुदा था, तो वहाँ पर भी बेहूदगी करेगा ही। वन डे, एक दिन, the police caught him red handed with his gang. Gang means होगा ग्रुप, रेड हैंडेड मीन्स होगा रंगो हाथ, यानी कोई गलती करता है और ऑन द टाइम और एट द स्पॉट, मतलब उसी समय उसी जगह पे जहाँ पे गलती करता है, रंगे हाथों रेड हैंडेड पकड़ा जाता है। करा कि वन डे, एक दिन, द पुलिस कॉट, पुलिस पकड़ लिया। देखिए कैच का पास्ट फॉर्म कॉट है, पुलिस पकड़ लिया हिम, किसे? उसे, विजय को, रेड हैंडेड, रंगे हाथों, रंगे हाथों पुलिस उसको पकड़ लेता है। विद हिज गैंग, उसके गैंग के साथ, उसके ग्रुप के साथ विजय को पुलिस पकड़ लेता है। आफ्टर सिक्स मंथ, छः महीनों बाद, जब छः महीना बीत गए उसके बाद, कह रहे कि after six month of imprisonment. देखिए इम्प्रिजनमेंट का मतलब होता है कैद खाना, यानी कैद में वो बंद हो गया था, वो जेल में चला गया था। कह रहे कि after six month of imprisonment मतलब कि छः महीना तक वह कैद रहने के बाद, मतलब कि निकला, बाहर निकला। यहाँ पे इम्प्रिजनमेंट मीन्स क्या हो गया? कैद होना। छः महीना तक कैद होने के बाद वो बाहर निकला। He returned to his home town, वह अपने होम टाउन आया, जहाँ पे माँ के साथ वो रहता था गांव में, वहाँ पे आया। होम टाउन आता है, रिटर्न मिस होता है वापस आना, वापस आता है। And narrated the whole story to his mother, और नरेटेड मिस होगा यहाँ पे कहना, सुनाना, बताना। करे कि narrated the whole, whole means पूरा, पूरी कहानी, होल स्टोरी पूरी कहानी, टू हिज मदर, वह अपने माँ से पूरी कहानी बताता है कि उसके साथ क्या-क्या हुआ था। And told her that she was right, और ये भी कहता है कि माँ मुझसे गलती हुई और तुम सही थी, तुम हमेशा मुझे डांटती थी, बोलती थी, तो तुम सही थी। ये चीज़ उसको एहसास हो गया था उस लड़के को। कह रहे कि मोरल ऑफ द स्टोरी, इस स्टोरी का नैतिक क्या है, इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है, इस कहानी से सीख क्या मिलती है दोस्तों। कह रहे कि the moral of the story is that we should always listen to our parents and follow what they say.
कह कि मोरल ऑफ the story, इस कहानी से सीख मिलती है कि दैट की वी शुड ऑलवेज लिसन, हमें हमेशा सुनना चाहिए टू our पेरेंट्स, अपने माता पिता को। जो भी हमारे माता पिता बोलते हैं, डांटते हैं, जो भी समझाते हैं, उसे हमेशा ध्यान देना चाहिए। And follow what they say, और जो भी वो कहते हैं उसको फॉलो करनी चाहिए, क्योंकि इस पृथ्वी पर माता और पिता का ही एक ऐसा रिश्ता है दोस्तों। बड़ा हो जाने के बाद, शादी संबंध हो जाने के बाद, बच्चा के बाद वो क्या होता है, थोड़ी सी समस्या आ जाती है हर किसी के साथ, वो अलग चीज़ है। लेकिन जब तक लड़का बच्चा है, माता पिता की निगरानी में है, खुद के पैरों पे खड़ा नहीं है, तब तक उसके माता पिता किसी भी हाल में उसको गलत सलाह नहीं दे सकते हैं या कुछ भी उसको गलत करने के लिए नहीं कह सकते हैं। बात की बात को हम, बाद की बात का हम नहीं कर रहे हैं। देखिए होता क्या है कि बहुत सारे फैमिली में जब लड़के का शादी हो जाता है तो उसके बाद बहुत सारे लफड़ा शूटिंग शुरू हो जाता है, क्योंकि महारानी लोग आती हैं तो वो लोग अपना तरीके से रखना चाहती हैं और माता पिता गलती देखकर तो हमेशा बोलते ही आ रहे हैं तो बोलेंगे ही, जिसके कारण बहुत सारे बातें होते रहती है। दोस्तों हर किसी के साथ होता है, ये आप भी जानते हैं। दोस्तों यह स्टोरी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की class एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।